अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Tum Bin Kesay Jiyen. Saad और ज़ारा जो कि किस्मत के हाथों मजबूर हस्बैंड वाइफ बन गए, लेकिन बहुत अच्छे दोस्त थे पहले, इसलिए वो इस रिश्ते को कबूल करें ना करें, लेकिन अपनी दोस्ती को कभी नहीं भूलते। वो आज भी बहुत अच्छे दोस्त हैं, अपनी हर बात एक दूसरे से शेयर करते हैं। तभी तो रात के वक्त जब दोनों लेटे थे, साद सोफे पर और ज़ारा बेड पर थी, लेकिन फिर भी दूर से एक दूसरे से बातें करते रहे, अपने हाले दिल बताते रहे। ज़ारा साद से कहने लगी, मैं जानती हूँ तुम अभी भी ज़ैनी को नहीं भूले ना, बहुत अच्छा वक्त गुजारा है तुम लोगों ने साथ, भला कैसे भूला जा सकता है। और साद फिर इकरार करता है कि वाकई वो ज़ैनी को नहीं भूल पाया। वो ज़ैनी के साथ गुजारे हुए हसीन लम्हात को याद करता है, लेकिन अब तो सिर्फ ये यादें ही बाकी हैं, हकीकत तो कुछ और है। उसके साथ फिर ज़ारा भी अपने दिल की बात साद को बता देती है और कहने लगी, जैसे तुम नहीं भूल पा रहे ना ज़ैनी को, वैसे मैं अदील को नहीं भूल पा रही। ज़ैनी तो तुम्हारी मंगेतर थी, अदील मेरा शौहर था, और तुम जानते हो ना मैं अदील को कितना चाहती थी। उसके साथ गुजरे हुए लम्हे मुझे भी याद आते हैं। काश ये वक्त जो चल रहा है ऐसा ना होता, जो गुजर गया वैसा ही होता तो कितना अच्छा होता। अदील मेरे साथ होते, ज़ैनी तुम्हारे साथ होती। अब साद और ज़ारा दोनों ही लेटे हुए एक दूसरे से बातें कर रहे थे और साथ ही साथ अपने माजी को याद कर रहे थे जो कि काफ़ी हसीन था। लेकिन अब खैर बहुत जल्द इन्हें हकीकत भी तस्लीम करनी होगी, जिसमें ये दोनों एक दूसरे के साथ हैं और हमेशा फिर साथ ही रहेंगे। दूसरी तरफ मिरहा जो अपनी दोस्त की मंगनी पर अपनी बहन और माँ को भी साथ लेकर आई, यहाँ पर जो माहम आई तो होप सो माहम का ये जिससे टकराव हुआ वो माहम का साबका शोहर हो, क्योंकि माहम का साबका शोहर ड्रामे में अभी तक दिखाया नहीं गया। होप सो ये उसकी एंट्री हो, लेकिन ये भी हो सकता है कि यहाँ पर जो लड़का नज़र आया वो माहम का फ्यूचर हस्बैंड हो। लेकिन फ्रेंड्स, इस बारे में आप कैसे सोचते हैं, ये फ्यूचर हस्बैंड है या साबका शोहर है? आपने ज़रूर कमेंट्स में बताना है। अदनान साहिब के हाथ में कुछ माले गनीमत लग गया, जिसकी वजह से वो बहुत खुश हैं। चूँकि कुछ दिन के बाद डोली की रुखसती है, होप सो सरवत बेगम ने अपनी बहू के लिए कुछ जेवर बनाकर रखा है, जिस पर अदनान साहिब की नज़र पड़ गई, इसीलिए तो वो इस जेवर पर हाथ साफ कर लेते हैं। अगर अदनान साहिब ये जेवर ले जाने में कामयाब हो गए तो सरवत बेगम पर एक और मुश्किल आन पड़ेगी, क्योंकि बहू को कोई जेवर पहनाएंगी नहीं, जिस पर आसफा बेगम बहुत भड़क जाएगी और ज़ारा को बहुत बातें सुनाया करेगी कि डोली को ब्याह कर तो ले गए, क्या थोड़ा सा जेवर नहीं पहना सकते थे? अब ये मुश्किल भी तो ज़ारा पर और उसकी फैमिली पर ही आनी है। दूसरी तरफ आखिरकार सरवत बेगम के भाई को मालूम पड़ ही गया कि फरीदा बेगम और माहम ज़ारा और साद की शादी पर वहाँ पर शरीक हुई थी और काफ़ी इंसल्ट की, जिस पर वो घर में काफ़ी भड़कते हैं, सबसे लड़ते हैं। जब तुम लोगों को मालूम पड़ गया था साद और ज़ारा की शादी हो रही है तो जाने की ज़रूरत क्या थी वहाँ पर, और जब चली ही गई तो क्या तमीज़ से वो शादी अटेंड नहीं कर सकती थी? बच्ची को दुआओं में रुखसत नहीं कर सकती थी तो बातें सुनाने की क्या ज़रूरत थी? लेकिन यहाँ पर माहम और फरीदा को जितनी भी बातें सुना ली जाएं उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये तो ऐसी दुम है कि सौ साल भी पकड़ेंगे, जब छोड़ेंगे तो टेढ़ी ही मिलेगी।